हेलो एवरीवन, मैं Kimi Rathore, आज की बेस्ट रेसिपी में आपका स्वागत है। आज की रेसिपी में हम आपके लिए लेके आए हैं बिना गैस जलाए आसान तरीके से बनी स्वादिष्ट सीताफल की रबड़ी की रेसिपी। आज की रेसिपी में हम आपको बनाना बताएँगे बिना चीनी डाले बहुत कम सामान में आसान तरीके से बनी हेल्दी और टेस्टी सीताफल की रबड़ी की रेसिपी। अब हम देख लेते हैं बिना चीनी डाले और बिना गैस जलाए आसान तरीके से सीताफल की रबड़ी कैसे बनाएँ। सीताफल की रबड़ी बनाने के लिए हमने पके हुए चार सीताफल लिए हैं। सारे सीताफल को टोकरी में इकट्ठा कर लेंगे। सबसे पहले हम सीताफल से उनके बीज और पल्प अलग कर देंगे। सारे सीताफल के पल्प को एक बाउल में इकट्ठा कर लेंगे। चम्मच की सहायता से इस तरह से निकाल लेंगे। सीताफल एक ऐसा हेल्दी, टेस्टी और स्वीट फ्रूट है, ये खुद ही अपने आप में बहुत मीठा होता है। इसमें चीनी वगैरह का ज़्यादा यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। शादी पार्टियों में सीताफल की रबड़ी अधिकतर बनाई जाती है और लोग इसे मज़े से खाते हैं। आप लोग भी अपने घर पर सीताफल की रबड़ी बना सकते हो और अपने परिवार के साथ मज़े से बैठकर खा सकते हो। आप लोगों ने कई तरीके से सीताफल की रबड़ी बनाकर खाई होगी, बट एक बार हमारे तरीके से भी सीताफल की रबड़ी बनाकर टेस्ट करिएगा, ये आप लोगों को भी बहुत पसंद आएगी। फ्रेंड्स, यदि आप लोगों को हमारी सीताफल की रबड़ी बनाने की रेसिपी पसंद आए तो आप लोग हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को हमारी सीताफल की रबड़ी बनाने की रेसिपी कैसे लगी। इस तरह से हमने सीताफल के सारे पल्प को अलग कर दिया है। जब भी आप लोग अपने घर पर सीताफल की रबड़ी बनाएं, पके हुए सीताफल का यूज़ करें। पके हुए सीताफल की रबड़ी खाने में बहुत स्वादिष्ट लगती है और सीताफल के पल्प से बीज भी आसानी से अलग हो जाते हैं। अब हम सीताफल के छिलकों को फेंक देंगे। सीताफल का पल्प अलग करने के लिए हमने एक बाउल लिया है और पूरी तलने की छलनी ली है। छन्नी में सीताफल का पल्प डाल देंगे। छन्नी में थोड़े-थोड़े सीताफल का पल्प ऐड करके हम इसके बीज अलग करेंगे। सीताफल से उनके बीज और पल्प अलग करने के लिए हमने इस तरह का आलू मेसर लिया है। आलू मेसर को इस तरह से हल्के हाथ से दबाकर हम सीताफल का पल्प अलग करेंगे। इस तरह से हमने आलू मेसर से सीताफल का पल्प और बीज अलग कर दिए हैं। अब हम इनको हटा देंगे। आलू मेसर में थोड़ा सीताफल का पल्प लगा है, इसे भी हम निकालकर बाउल में इकट्ठा कर लेंगे। अच्छे से मिला लेंगे। सीताफल की रबड़ी बनाने के लिए और हमने ऐड किया है पहले से गर्म करके ठंडा किया हुआ मलाई वाला दूध। अब हम सीताफल के पल्प में दो बड़ा चम्मच दूध और एक छोटी चम्मच मलाई ऐड कर देंगे। जब भी आप लोग अपने घर पर सीताफल की रबड़ी बनाएं, एक बात का ध्यान ज़रूर रखें, रबड़ी बनाने के लिए बिल्कुल ठंडा दूध लेना है, गर्म दूध का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है। बचे हुए दूध को साइड में रख देंगे। सीताफल के पल्प में दूध को अच्छे से मिला देंगे।
हमने दूध को सीताफल के पल्प में अच्छे से मिला दिया है। रबड़ी बन गई है, अब हम इसे बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। हम बिना चीनी वाली सीताफल की रबड़ी बना रहे हैं, इसलिए हमने इसमें चीनी का यूज़ नहीं किया है। आप लोग चाहो तो इसमें एक से दो टीस्पून चीनी का यूज़ कर सकते हो। इस तरह से सीताफल की रबड़ी बहुत कम सामान में झटपट से बन जाती है और ये खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगती है। इस तरह से सीताफल की रबड़ी बनाकर आप लोग व्रत में भी खा सकते हो और ऐसे भी बनाकर खा सकते हो। इस तरह से सीताफल की स्वादिष्ट रबड़ी बनकर तैयार है। अब हम रबड़ी को पिस्ता कतरन से गार्निश कर देंगे। फ्रेंड्स, आप लोग भी अपने घर पर हमारी रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमारे तरीके से सीताफल की रबड़ी बनाकर टेस्ट करिएगा, ये आप लोगों को भी बहुत पसंद आएगी। और आप लोग हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। कल फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।